गाइस तो हमारा चैप्टर नंबर 18 चल रहा था ये Tangent and intersecting chords, ये class-10th का हमारा चैप्टर 18 है। इसमें हमने इंट्रोडक्शन पार्ट किया था प्रीवियस लेक्चर में। ओके, तो प्रीवियस लेक्चर अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको आप देख सकते हैं। तो इसमें हमने इसका इंट्रोडक्शन पार्ट किया था और इसमें हम इसके एक्सरसाइज कर रहे थे और एक्सरसाइज में हम क्वेश्चन नंबर 9 पर थे। क्वेश्चन नंबर 9 किया था हमने, इसमें थोड़ा सा रह गया था ये। ओके, तो इसमें क्या था, हमें सेकंड वाले पार्ट में इसमें प्रूव करना था कि ये जो हमारा AP BQ and CQ है ये ऑल्सो इक्वल होगा हाफ ऑफ पेरीमीटर के, हाफ ऑफ पेरीमीटर ABC के। तो क्या हो, किस टाइप से होता है हमारा, तो इसको हमने इस टाइप से ब्रेक किया था सभी को। AR को हमने क्या लिखा था, AR को हमने लिखा था हाफ ऑफ AC, इस तरीके से AR को लिखा था हमने। इसमें मतलब पहले 2 से मल्टीप्लाई किया था, 2 से मल्टीप्लाई किया था सभी को, 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड, 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड। फिर इसमें से 1/2 कॉमन लिया था, 2AP को हम क्या लिख सकते हैं, 2AP को यहाँ पर लिखा था हमने क्या, AP plus AP BP plus BP, इस टाइप से हमने लिखा था। फिर AP AP और हाँ AP and BP, फिर ये हमारा क्या हो गया था, AB हो गया था, AP and PP हमारा AB हो गया था, ठीक है। ऐसे ही हमारा ये AR and CR, AR and CR ये हमारा क्या हो गया था, AC हो गया था। एंड फिर ये हमारा थर्ड वाला है BQ and CQ, BQ and CQ, ये क्या हो गया था हमारा BC हो गया था। और ये हाफ ऑफ पेरीमीटर के इक्वल आ गया। इस टाइप से क्वेश्चन नंबर 9 हो जाता है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसमें अब हम 10। तो क्वेश्चन नंबर 10 हमारा कह रहा है कि in the figure, question number 9 की फिगर में कह रहा है कि if AB is equals to AC then prove that BQ is equals to CQ। तो आपको प्रूव करना है कि BQ is equals to क्या होगा हमारा, CQ होगा इसी फिगर में। ओके, तो अगर हम इसी फिगर की बात करें और हमें क्या गिवन किया है, इसके गिवन से ही चलते हैं हम। गिवन क्या किया है हमें, AB equals to AC given किया है और आपको प्रूफ क्या करना है इसमें, BQ is equals to CQ proof करना है। तो AB को हम क्या लिख सकते हैं, AB को हम लिख सकते हैं AP plus PB। Okay, AB को लिख सकते हैं हम AP plus PB and AC को हम लिख सकते हैं, AC को लिख सकते हैं AR plus RC, AR plus RC। Okay, now हमें क्या प्रूफ करना है, BQ किसके इक्वल है, CQ के। अब देखो BP, ये जो PB है, ये जो PB है, ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं BQ क्योंकि ये टेंजेंट्स हैं, एक्सटीरियर पॉइंट्स से इक्वल होते हैं हमारे। तो हम इस AP को ऐसे ही रहने देंगे। इस PB को हमने क्या लिखा, इस PB को लिखा हमने क्या, BQ, तो यहाँ पर हमने इसको BQ लिखा। एंड फिर AR को नहीं लिखना हमें, फिर किसको लिखना है हमें, CQ, AR और CQ चाहिए। तो इस CR को क्या लिख सकते हैं, इस CR को क्या लिख सकते हैं, इस CR या RC को क्या लिख सकते हैं हम, CQ लिख सकते हैं। तो इसको हमने CQ लिखा। ओके, यहाँ पर AP और AR, AP and AR भी क्या है, tangent drawn from exterior point है, ये भी इक्वल होंगे हमारे, तो ये कैंसिल हो जाएंगे हमारे। ओके, क्योंकि ये इक्वल है। Then हमारा क्या इक्वल हो जाएगा, BQ is equals to CQ। ये इसमें करना था हमें क्वेश्चन नंबर 10 में, बस सिंपल ये करके दिखा देंगे हम। ओके, तो यहाँ पर आप इसका फिगर बना के दिखा दोगे, पहले गिवन लिख दो, फिर गिवन से प्रूफ करने प्रूफ लिखकर आप इसको प्रूफ करके दिखा देंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर 11 है हमारा। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या कह रहा है कि radii of two circle are 6.3 centimetre and 3.6 centimetre, state the distance between their centres if they touch each other externally. अगर ये एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं तो उनके रेडियस के सेंटर्स के बिटवीन जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, state the distance between their centres. तो सेंटर्स के बिटवीन डिस्टेंस कितना होगा, सिंपल सी बात है कि अगर आपके पास दो सर्कल्स हैं, ठीक है, और वो एक्सटर्नली एक दूसरे को टच कर रहे हैं, सिर्फ एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, ओके, और एक का रेडियस कितना है हमारा एक का रेडियस है 6.3, दूसरे का है हमारा कितना 3.6 है, दूसरे का है 3.6। तो कितना हो जाएगा इनका सेंटर्स का डिस्टेंस, तो इनका सेंटर का डिस्टेंस कितना हो जाएगा हमारा, ये 6.3 और ये कितना 3.6, ये कितना 3.6 है हमारा। तो इनके सेंटर का डिस्टेंस अगर हम सेंटर ए और बी ले रहे हैं तो इनके सेंटर्स का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डिस्टेंस बिटवीन their centres क्या हो जाएगा 6.3 प्लस 3.6, ओके, ये कितना हो जाएगा हमारा 9.9, तो 9.9 सेंटीमीटर हो जाएगा। नेक्स्ट वाली कंडीशन में कह रहा है कि if they are touch each other internally, अगर एक दूसरे को इंटरनली टच करेगी, मीन्स एक सर्कल इस टाइप से हो जाए हमारा बड़ा वाला जो सर्कल है, ठीक है, और ये स्मॉलर सर्कल इसके अंदर ड्रॉ हो जाए। अब इनके सेंटर्स के बिटवीन डिस्टेंस फाइंड करना है, तो अब अगर हमारा कितना है 3.6 का डबल करेंगे हम, तो एक कितना है हमारा, एक तो है 6.3, एक है हमारा 6.3, और इसका जो सेंटर है वो कितना है, इसका जो रेडियस है वो है 3.6। इन दोनों के बिटवीन डिस्टेंस अगर फाइंड करना हमें ए बी के, तो कितना होगा हमारा ये ए बी का डिस्टेंस कितना होगा, ए बी कितना हो जाएगा हमारा 6.3, ये टोटल 6.3 है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, इसे पी मान लेते हैं, AP minus BP, okay 3.6, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये जाएगा 3.3 पॉइंट हो जाएगा क्या, नहीं 13 आएंगे तो ये 7, इस 2.7 हो जाएगा, ओके 2.7 सेंटीमीटर। ये था हमारा question number 11। Simple question number 12 करते हैं, कह रहा है कि from a point P outside a circle with centre O, tangent P and PB are drawn, prove that angle AOP equals to angle BOP। अब बताओ क्या कह रहा है ये, तो इसमें बोल रहा है कि from a point P outside a circle, circle के आउटसाइड एक पी पॉइंट लेना और उससे आपको टेंजेंट्स ड्रॉ कर लेने हैं, उससे आपको टेंजेंट्स क्या कर लेने हैं, ड्रॉ कर लेने हैं इस टाइप से कि अगर आपने एक सर्कल लिया है उसके बाहर एक पॉइंट पी ले लेना है आपको, बाहर एक पॉइंट पी ले लेंगे, इस पी पॉइंट से यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ करने हैं with centre O, tangent PA and PB are drawn, PA and PB are drawn, PA यहाँ पर हम PA इस टाइप से एंड यहाँ पर ये PB drawn कर लेंगे हम। अब यहाँ पर अगर इसका सेंटर क्या ले रहे हैं हम, सेंटर ओ ले रहे हैं, तो आपको क्या करना है, अगर हम सेंटर ओ ले रहे हैं और ये PA और ये PB है हमारे, PA and ये PB है। नाउ अब हमें प्रूव करना है क्या यहाँ पर, हमें प्रूव क्या करना है, to prove क्या कह रहा है टू प्रूफ करने के लिए कि angle AOP, angle AOP equals to दिखा दो AOP, AOP ये वाला एंगल, अगर हम इसको ज्वाइन कर देते हैं इस टाइप से तो ये वाला एंगल AOP किसके इक्वल दिखाना है, एंगल BOP के, BOP के। तो सिंपल ये तो होगा ही हमारा, क्यों, क्योंकि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट होते हैं, हम कॉन्ग्रेंट दिखा देंगे फिर ये हमारा इक्वल हो जाएगा। ऑल्सो हमें क्या दिखाना है इसमें, प्रूफ क्या करना है, ऑल्सो प्रूफ करना है हमें क्या कि OP is perpendicular bisector of chord AB। OP क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका, कॉर्ड AB का, ये भी प्रूफ करना है। तो यहाँ पर सेकंड में आपको प्रूफ करना है क्या, OP perpendicular bisector है किसका, AB का। ओके, तो इसको प्रूफ कर देंगे हम, OP perpendicular on AB, ठीक है, OP perpendicular on AB बोल दो, AB perpendicular on AB OP बोल दो, लेकिन हमें ये भी प्रूफ करना है कि ये पार्ट इसके इक्वल है। कैसे कर सकते हैं इसको, अब हम इसको करने के लिए हम सिंपल दिखाएंगे अब इसको कि पहले हम सबसे पहले इन दोनों एंगल को इक्वल दिखाएंगे, इन दोनों एंगल को इक्वल दिखाएंगे AOP को और BOP को। कैसे, इसको प्रूफ करने के लिए आपको दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूफ करना पड़ेगा। दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूफ करेंगे यहाँ पर हम, तो दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूफ करने के लिए लेंगे हम इन ट्रायंगल क्या, इन ट्रायंगल ए, यहाँ पर इसको कोई पॉइंट डी मान लेते हैं, लाइट कर लेते हैं, तो ये ADO, ADO and triangle क्या, BDO and triangle BDO। Now हम क्या करेंगे, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूफ करेंगे। कैसे, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूफ करने के लिए हम क्या दिखा सकते हैं, देखो ये देखो क्या है, ये रेडियाई ऑफ सर्कल है। ओके, ये दोनों रेडियाई ऑफ सर्कल हैं, लेकिन पहले हम इन दोनों को नहीं दिखा पाएंगे, पहले आप इनको नहीं दिखा पाओगे, क्यों, क्योंकि यही सिर्फ हमारे पास ये गिवन है एंड ये वाला, ये वाली साइड हमारी कॉमन हो जाएगी और हमारे पास थर्ड कुछ भी गिवन नहीं है। तो हम इसको इनिशियली हम इसको नहीं दिखा पाएंगे, पहले हम किसको दिखाएंगे, AOP को, AOP को एंड BO दिखाएंगे, BOP को, इन दोनों ट्रायंगल को, ये जो बड़े वाले ट्रायंगल है हमारे AOP and BOP, इन दोनों को कॉन्ग्रेंट दिखाएंगे। तो इनको कॉन्ग्रेंट दिखाने के लिए क्या करेंगे अब हम यहाँ पर कॉन्ग्रेंट दिखा सकते हैं हम इसको कैसे। अब देखो आप दोनों रेडियाई ऑफ सर्कल होंगी, दोनों रेडियाई ऑफ सर्कल होंगी, OA equals to OB, क्या लिख देंगे, radii of circle, and AP equals to BP होगी, tangent drawn from exterior point, PA या AP is equals to BP, tangent drawn from exterior point लिख देंगे। OP क्या होगी हमारी, OP common होगी, ये इसको कॉमन लिख देंगे। ओके, दोनों में आ रही है हमारी, तो ये इम्प्लाई करेगा हमारा क्या कि दोनों ट्रायंगल क्या है हमारे, ट्रायंगल AOP congruent है हमारा किसके, ये ट्रायंगल है हमारे कॉन्ग्रेंट BOP के बाय साइड एंगल साइड या साइड साइड साइड, ये है साइड साइड साइड, क्योंकि हमने तीनों साइड्स दिखाई हैं, एक ये वाली साइड, एक ये वाली साइड और एक ये वाली साइड। ओके, तो ये साइड दिखाई है हमने। ओके, तो ये साइड क्या हो गया हमारे, साइड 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 से कॉन्ग्रेंट हो गया, और अगर ये साइड साइड से कॉन्ग्रेंट हो गया तो then ये इंप्लाई करेगा हमारा क्या कि angle AOP, angle AOP किसके इक्वल होगा, एंगल BOP के, एंगल BOP के बाय क्या लिखेंगे इसे हम, CPCT। तो बाय CPCT से क्या होगा हमारा AOP किसके इक्वल, BOP के। नाउ अब अगर हमारे ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, अब हम इस दोनों ट्रायंगल्स को लेंगे, ये फर्स्ट पार्ट प्रूफ हो गया हमारा। सेकंड पार्ट प्रूफ करने के लिए हम लेंगे क्या, इन ट्रायंगल लेंगे क्या, AOD या ADO, कुछ भी ले सकते हो, AOD लिख सकते हो आप, AOD and triangle BOD। Okay, BOD। अब इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे कैसे, OA equals to OB, radii of circle होंगे, OA equals to OB, radii of circle होगा, ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा, प्रूव्ड अबव, ये हम प्रूव कर चुके हैं। AOD किसके इक्वल होगा, एंगल BOD के, इसको हम प्रूव्ड अबव इसको लिख सकते हैं हम, प्रूव्ड अबव, इसको हम ऊपर प्रूव कर चुके हैं। एंड ऑल्सो OD, OD देखो ये जो OD है हमारा, ये जो OD है ये कॉमन है, तो OD OD common, तो ये हो गया हमारा साइड एंगल साइड से, साइड एंगल साइड से congruent, therefore triangle AOD congruent हो गया हमारा किसके, कॉन्ग्रेंट हो गया ट्रायंगल BOD के, कॉन्ग्रेंट हो गया बाय साइड एंगल साइड से, साइड एंगल साइड, क्योंकि हमने ये साइड लिए, ये एंगल लिए और एक साइड लिए। ओके, किसी भी एक ट्रायंगल में देखकर हम साइड एंगल साइड यहाँ पर बता सकते हैं। तो साइड एंगल साइड से कॉन्ग्रेंट हो गया, तो CPCT से ये वाला एंगल इसके इक्वल भी तो होगा और ये वाली साइड इसके इक्वल भी होगी CPCT से। तो देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कह रहा था ये कि OP perpendicular bisector है किसका, AB का। तो देखो यहाँ पर हम बाइसेक्टर तो हो गया ये, क्योंकि ये पार्ट इसके इक्वल हो गया हमारा, ये इंप्लाई हो गया हमारा क्या कि AD equals to किसके इक्वल, BD के, by CPCT। Also by CPCT हम क्या दिखा सकते हैं, angle, also by CPCT angle ADO, ADO कौन सा एंगल, ADO किसके इक्वल हो जाएगा, BDO का। दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है, इस ट्रायंगल को इसके ऊपर रखेंगे तो ये वाला एंगल इसके ऊपर लाई करेगा, तो ये एंगल इसके इक्वल होगा, corresponding angle of congruent triangles. ठीक है, तो ये हो गया हमारा BDO, ninth में किया था हमने ये। तो अगर आपने ये भी नहीं किया है कॉन्ग्रेंसी वाला, तो हमने कॉन्ग्रेंसी के चैप्टर अपलोड किया गया है नाइन्थ क्लास का आपका, तो उसको देख सकते हैं आप। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि कॉन्ग्रेंट कैसे प्रूव करते हैं तो उसको आप थोड़ा सा देख ले तो आपको समझ में आ जाएगा ये, वैसे तो आपको पता ही होगा। तो ADO is equals to BDO, ये हो गया हमारा बाय CPCT। अब इन दोनों एंगल को लेट कर लेंगे हम x। Now अगर हमने इन दोनों एंगल को x late कर लिया, अब ये AB देखो, AB एक स्ट्रेट लाइन है, AB एक स्ट्रेट लाइन है, then also ये इंप्लाई करेगा हमारा क्या कि angle ADO plus angle D O, इन दोनों का सम कितना होगा हमारा 180 होगा। ये x ये x, तो ये कितना हो जाएगा 180, तो ये 2x equals to कितना हो जाएगा 180, then हमारा x is equals to कितना हो जाएगा 90 डिग्री। ओके, तो x 90 degree होगा, इसका मतलब ये परपेंडिकुलर भी होगा, ये 90 है तो ये भी 90, तो ये क्या हो गया OP किस पर परपेंडिकुलर हो गया AD, AB पर परपेंडिकुलर। ओके, तो यहाँ पर ये हो गया हमारा OP perpendicular भी हो गया और बाइसेक्टर भी हो गया, OP bisector भी हो गया किसका, AB का, क्योंकि इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड भी कर रहा है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 12 आपका। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं इसमें 13, क्वेश्चन नंबर 13 है हमारा। देखो क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं क्या बोल रहा है इसमें कि in the given figure two circles touch each other externally at a point P, AB is the direct common tangent of these circles, prove that. आपको प्रूव करना है कि tangent at P bisect AB, tangent at P है, P पर जो बनने वाला टेंजेंट है वो AB को बाइसेक्ट करेगा, ये प्रूव करना है। तो देखो सिंपल क्वेश्चन नहीं है, अगर हम इसका फिगर ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस टाइप से। ओके, तो यहाँ पर ये इस टाइप से इसका फिगर गिवन किया है हमें, यहाँ पर इसका फिगर गिवन किया है। अब यहाँ पर अगर हम इसको इस टाइप से टेंजेंट बना रहे हैं, कॉमन टेंजेंट, ये P point है हमारा, ये O dash है एंड ये हमारा क्या है O। Now अब हम क्या करेंगे, इसको ज्वाइन करेंगे यहाँ से A और इसको यहाँ से ज्वाइन करेंगे B। अब आप यहाँ से अगर कॉमन टेंजेंट लेते हो तो ये कॉमन टेंजेंट मान लेते हैं D है या P मान लेते, P तो है इसमें D है, तो इसको बाइसेक्ट करेगा, मतलब ये वाला पार्ट हमारा इस पार्ट के इक्वल होगा, ये प्रूफ करना है। तो बिल्कुल सिंपल है ये तो हमारा प्रूफ करना, तो हम सीधा प्रूफ लिख देते हैं। टू प्रूफ आप लिख सकते हो, टू प्रूफ में आपको ये लाइनें लिखनी होगी। ओके, अब यहाँ पर आपको दिखाना है कि ये दोनों इक्वल है हमारे, तो अब ये दोनों इक्वल है हमारे, तो कैसे दिखाएंगे हम, ये दोनों, ये पार्ट इसके इक्वल है। तो सबसे पहले अगर हम इस सर्कल के लिए देखें तो यहाँ पर क्या होगा, AD equals to होगा, AD equals to होगा PD, क्यों, tangent drawn from exterior point. ठीक है, ये लिख दोगे आप यहाँ पर tangent drawn from exterior point. Similarly आप इसमें देखो, आप इस सर्कल के लिए, इस सर्कल के लिए हमारा क्या होगा, BD, हमारा BD किसके इक्वल होगा, BD equal होगा हमारा PD या DP के लिए। ओके, या PD या DP कुछ भी बोल सकते हैं इसको, tangent drawn from exterior point. Now अब बोथ इक्वेशन से हम क्या कह सकते हैं, from equation first and second से, फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन से हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर कि देखो ये वाला पार्ट इक्वल है हमारा, LHS part equal है तो RHS भी हमारा, LHS भी हमारा इक्वल होगा, RHS equal है तो। ओके, तो from equation first and second से हम क्या कह सकते हैं, from equation first and second से हम कह सकते हैं क्या हमारा AD किसके इक्वल हो गया, AD किसके इक्वल हो गया, BD के। तो बस ये तो दिखाना था हमें AD किसके इक्वल हो गया, BD के। नाउ अगर हमारा AD BD के इक्वल हो गया अब हमें नेक्स्ट दिखाना है कि एंगल APB क्या होगा हमारा, APB होगा हमारा 90 डिग्री। ये प्रूफ करना है आपको। बताओ कैसे दिखाओगे आप 90 डिग्री। अब कैसे दिखा सकते हैं, देखो 90 डिग्री हम इस टाइप से दिखा सकते हैं इसमें कि ये साइड इसके इक्वल है और ये साइड इसके इक्वल भी दी है, मीन्स ये साइड इसके इक्वल है तो लेट कर लेंगे कि ये एंगल एक्स है और ये एंगल भी हमारा एक्स। ना ये साइड इसके इक्वल है तो ये एंगल भी वाई लेट कर लेंगे हम, ये भी वाई। ओके, अब इस ट्रायंगल APB में देखो आप, इन ट्रायंगल APB में, इन ट्रायंगल APB में देखेंगे अगर हम तो हमें क्या मिलेगा, तो यहाँ पर हम ट्रायंगल पर आ जाते हैं। इन ट्रायंगल सेकंड प्रूफ है इसका, सेकंड पार्ट है इन ट्रायंगल APB में, इन ट्रायंगल APB में हम देखेंगे एंगल ये वाला A, ठीक है, एंगल A plus angle ये वाला APB plus angle APB और प्लस एंगल B, ये इनका सम क्या होगा हमारा 180 होगा। ओके, A को हमने x late किया, APB क्या है हमारा, APB क्या है x plus Y, ये क्या है हमारा x plus y, angle B क्या है हमारा y equals to 180। Now x x 2x y y 2y equals to कितना 180, 2 कॉमन ले लेंगे तो ये x plus y equals to 180 and x plus y equals to 90 हो गया प्रूफ हमारा कि x और y क्या है, x और y APB तो है, तो ये then हमारा क्या हो गया, देयरफॉर ट्रायंगल या फिर एंगल APB हमारा कितना हो गया 90 डिग्री, हैंस प्रूफ। ये करना था आपको क्वेश्चन नंबर 13 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 14, कह रहा है कि इसमें देखो tangents AP and AQ are drawn to a circle with centre O from an exterior point A। अभी क्या कह रहा है कि टेंजेंट AP और AQ are drawn to a circle with centre O from an exterior point A। तो एक एक्सटीरियर पॉइंट है हमारा, देखो इस टाइप से कह रहा है फिगर में कि आपको एक्सटीरियर पॉइंट A से टेंजेंट्स बनाने AP and AQ। अब यहाँ पर कह रहा है कि प्रूफ करना है कि एंगल PAQ, proof करना है एंगल PAQ, ये वाला जो एंगल है PAQ, to proof करना है आपको क्या कि angle PAQ, angle PAQ equals to है हमारा twice of angle OPQ, OPQ इस एंगल का ट्वाइस, ओके OPQ के, ये प्रूफ करना है। तो प्रूफ करेंगे इसमें हम कैसे, प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर, इसको प्रूफ करने के लिए हम बता सकते हैं यहाँ पर कैसे कि देखो आप सिंपल अगर हम देखें इसे क्वेश्चन को तो ये ऐसे भी प्रूफ हो सकता है कि ये देखो ये साइड हमारे इक्वल है तो ये दोनों एंगल इक्वल होंगे हमारे, ये एक्स है तो ये एक्स होगा। नाउ अगर ये एक्स है और ये एक्स है तो ये कितना होगा, ये होगा 180 माइनस 2x। क्यों होगा 180 माइनस 2x?
क्यों होगा 180 माइनस 2x? क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में हमारा इंटीरियर एंगल्स का सम कितना होता है 180। तो अगर हम देखें इन ट्रायंगल POQ में ये वाला एक्स एंगल, ये वाला एक्स एंगल एंड ये वाला POQ angle, angle POQ, इनका सम कितना होगा हमारा, इनका सम होगा हमारा 180। ये कितना होगा हमारा 2x of angle POQ equals to 180। Now angle POQ कितना हो गया हमारा 180 माइनस 2x, ये हो गया हमारा 180 माइनस 2x। अब ये 180 माइनस 2x होगा तो ये वाला एंगल कितना होगा? अब देखो आप इन दोनों एंगल्स का सम भी तो 180 होता है, क्यों? क्योंकि ये 90 है और ये 90 है, रेडियस और टेंजेंट के between angle, angle between radii and tangents कितना होता है 90 डिग्री। तो ये भी 90 होगा हमारा, ये 90 है 90 180, तो इन दोनों का सम भी 180 होगा क्योंकि इन टोटल हमारा सम कितना होता है 360 होता है। तो हम दिखा सकते हैं कैसे कि एंगल दिखा सकते हैं also angle POQ plus angle PAQ, इनका सम कितना होगा हमारा 180 होगा। अब एंगल POQ हमारा 180 माइनस 2x होगा ना, ये 180 माइनस 2x, okay, ये 180 माइनस 2x होगा तो एंगल PAQ कितना हो जाएगा, PAQ आप इस 180 माइनस 2x को इधर लेके आओगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा 180 माइनस 180 माइनस 2x। ये वाली साइड इधर आकर माइनस में हो जाएगी, लेकिन ये वाला साइन हमारा हो जाएगा प्लस में, क्यों? क्योंकि ये इधर आता तो ब्रैकेट आता है यहाँ पर, और फिर यहाँ पर ब्रैकेट हटाते तो 1 8 माइनस साइन अंदर एंटर करता तो माइनस माइनस प्लस 2x हो जाता। ओके, ये कैंसिल हो जाता है, ये हो गया हमारा 2x। तो देखो हमारा एंगल PAQ कितना आ रहा है, PAQ कितना आ रहा है हमारा 2x, और x की वैल्यू को हम क्या कह सकते हैं, x की वैल्यू को हम एंगल OPQ कह सकते हैं। ये तो हमें प्रूव करना है, तो x की वैल्यू को लिख सकते हैं हम एंगल OPQ। हो गया ये हमारा प्रूफ। ये करना था हमें क्वेश्चन नंबर 14 में। 15 देखते हैं क्वेश्चन नंबर। अब हम क्वेश्चन नंबर 15 देखो, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है पर आपको डिफिकल्ट लग सकता है, क्योंकि ये देखो क्या कह रहा है कि two parallel tangents of a circle meet a third tangent at point P and Q, prove that PQ subtend a right angle at the centre. अभी किस टाइप से इसका फिगर बनाना है हमें, तो इसका फिगर में आपको कुछ इस टाइप से फिगर बनाना है कि कह रहा है कि एक सर्कल है जिस पर टू पैरेलल टेंजेंट्स है, जिस पर पैरेलल टेंजेंट्स है। ये जो पैरेलल टेंजेंट्स है, थर्ड टेंजेंट्स को P और Q पर क्या करते हैं, P और Q पर इंटरसेक्ट करते हैं। अब ये P और Q पर इंटरसेक्ट करते हैं हमारे, तो ये करना है हमें सो क्या कि ये जो PQ है वो सेंटर पर कितना बनाएगा, राइट एंगल सबटेंड करेगा। तो सेंटर अगर हम इसका O ले लेते हैं, ठीक है, इन पॉइंट्स को हम A और B ले लेते हैं, इन पॉइंट्स को अगर हम A और B ले लेते हैं तो ये प्रूव करके दिखाओ कि ये एंगल हमारा क्या होगा, ये एंगल हमारा क्या होगा, ये एंगल होगा हमारा 90 डिग्री, ये एंगल हमारा 90 डिग्री होगा। ये प्रूव करके दिखाना है। कैसे दिखा सकते हैं इसको प्रूव करके? अब देखो इसका प्रूफ है तो बिल्कुल सिंपल ही, लेकिन करना कैसे है कि आप इस AB को ज्वाइन कर लो, ये AB diameter होगा हमारा, AB diameter होगा। क्यों होगा AB diameter? क्योंकि ये 90 90 बनाता है यहाँ पर, ये सेंटर से पास हो रहा है हमारा। नाउ अब आपको प्रूव करना है कि एंगल क्या, टू प्रूव करना है हमें एंगल POQ कितना हमारा 90 डिग्री। प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो इसे यहाँ से ज्वाइन कर लेंगे, तो ये भी देखो टेंजेंट है हमारा और ये भी एक टेंजेंट हो जाएगा, इसको नाम दे देते हैं हम ई। तो ये PE भी टेंजेंट है, PA भी टेंजेंट है, ये इक्वल होते हैं हमारे, ये दोनों रेडियाई ऑफ सर्कल हैं और ये साइड हमारी कॉमन है, तो इसी से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। तो ये एंगल हमारा इस एंगल के इक्वल हो जाता है, ये एक्स तो ये भी एक्स। सिंपली ऐसे ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं, ये रेडियाई ऑफ सर्कल, ये साइड कॉमन और ये tangent drawn from exterior point, ये इक्वल होते हैं हमारे, तो ये भी साइड साइड से कॉन्ग्रुएंट, ये भी दोनों ट्रायंगल साइड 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 से कॉन्ग्रुएंट, तो CPCT से ये एंगल इसके इक्वल हमारा, ये वाई तो ये भी वाई। Now अब इन सभी एंगल्स का सम कर लेंगे हम, और उन सभी एंगल्स का सम कितना आएगा 180 डिग्री। ओके, तो इन सभी एंगल्स का सम कितना आएगा 180 डिग्री आएगा, क्यों? क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन पर बनने वाले एंगल हैं। यहाँ पर इसको लिखेंगे हम X X Y and Y, इन सभी का सम कितना होगा 180, क्योंकि एंगल ऑन स्ट्रेट लाइन है हमारे, तो ये कितना हो जाएगा 2x plus 2y equals to 180, और ये कितना हो जाएगा 2 कॉमन लेंगे तो x plus y equals to 180 and x plus y is equals to कितना हो जाएगा हमारा 90 डिग्री। तो ये x plus y is equals to 90 degree हो गया, और x plus Y है क्या हमारा, x plus Y क्या है हमारा, ये एंगल POQE तो x plus Y है, एंगल POQE तो हमारा क्या है x plus Y है, तो ये हो गया हमारा 90 डिग्री प्रूफ। ओके, ये करना था क्वेश्चन नंबर 15 में। 16 देखते हैं अब हम। 16 में देखो इस टाइप से फिगर गिवन किया है और यहाँ पर ही कुछ साइड्स गिवन की है हमें। आपसे कह रहा है कि calculate the values of x, x की वैल्यू फाइंड करनी है the radii of the inscribed circle, जो सर्कल की रेडियस है। ओके, तो यहाँ पर आपको इस टाइप से एक ट्रायंगल गिवन किया है यहाँ पर। ओके, और इसके अंदर क्या बनाया है, एक सर्कल बनाया है जिसकी हमें रेडियस फाइंड करनी है। रेडियस फाइंड करनी है सिंपल, देखो अगर यहाँ से इसको ज्वाइन करते हैं ये हो गया हमारा इस टाइप से कुछ। अब क्या करेंगे हम यहाँ पर, ये हमारा ABC है, ABC ABC, ये हमारा 12 सेंटीमीटर है, ये हमारा 12 सेंटीमीटर है, ये हमारा 13 सेंटीमीटर है, ये 12 है 13 है, तो ये कितना आएगा हमारा 5 सेंटीमीटर ट्रिपलेट होती है, या फिर आप पाइथागोरस थ्योरम लगाकर इसको सोल्व कर सकते हो। हमें तो ये x चाहिए, x कितना होगा, तो देखो इसे फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली इसको फाइंड करने के लिए हम कर सकते हैं यहाँ पर कि अगर आपके पास ये 12 है 13 तो 5 आने वाला है, क्यों? क्योंकि हाइपोटेनस का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, perpendicular square plus base square के। हाइपोटेनस साइड हमारी AC है, AC की वैल्यू हम 13 लेंगे, 13 का स्क्वायर। परपेंडिकुलर अगर हम इसे ले रहे हैं 12, तो ये 12 स्क्वायर, बेस अगर हम किसको ले रहे हैं BC, तो BC की वैल्यू हम फाइंड कर लेंगे यहाँ पर। ये आएगा हमारा 169 और ये 144 इधर आ जाएगा, ओके, प्लस BC का स्क्वायर, 144 इधर आकर माइनस हो जाएगा हमारा 144 equals to BC square, 144 minus करेंगे 25 BC square, और BC square हटाएंगे स्क्वायर रूट लगेगा तो हो जाएगा 5 सेंटीमीटर, तो BC की वैल्यू 5 सेंटीमीटर, BC की वैल्यू 5 सेंटीमीटर हो गई। नाउ अब हमें क्या करना है, देखो अब क्या करना है सिंपल आपको कि अगर ये हमारा x है, ये x है, ठीक है, तो ये भी तो x होगा हमारा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये 90 है हमारा, यहाँ 90 है, देखो यहाँ पर 90 गिवन ही किया है इसने, यहाँ 90 गिवन किया है, ये 90, यहाँ 90, तो ये भी ऑलरेडी 90 होगा, तो ये हो गया हमारा क्या एक रेक्टेंगल। अगर हम इसको रेक्टेंगल भी लेट कर रहे हैं तो ये x है तो ये x होगी हमारी, और ये x है तो ये भी x होगी। नाउ ये x और x हो गई हमारी। अब ये 12 है, ये 12 है टोटल, ये x है तो ये कितनी होगी हमारी, इसको हम PQR ले लेते हैं इनको हम, तो हम लेट कर लेते हैं यहाँ पर क्या कि PB is equals to हमारा क्या है x है, तो AP कितना होगा हमारा, AP कितना होगा हमारा, AP हो जाएगा 12 minus x. Okay, AP 12 minus x होगा तो AR भी हमारा 12 माइनस एक्स होगा, क्योंकि ये tangent drawn from exterior point है। सिमिलरली अगर हमारा BQ x है तो यहाँ पर ये CQ कितना हो जाएगा, तो CQ भी हमारा कितना हो जाएगा 5 माइनस 5 माइनस एक्स हो जाएगा। ये CQ जितना होगा उतना ही CR होगा, उतना ही CR होगा, क्योंकि tangent drawn from exterior point है, यहाँ लिख देंगे हम tangent drawn from exterior point. Okay, now अब क्या करेंगे हम, यहाँ पर हमारे पास AC side है कितनी, AC side है हमारे पास कितनी 13 सेंटीमीटर, और AC को हम क्या लिख सकते हैं AR, AC को हम क्या लिख सकते हैं AR plus RC, AR plus RC, AR plus RC is equals to 13। AR की वैल्यू कितनी है हमारी 12 minus x plus RC की वैल्यू कितनी है हमारी, या CR की value 5 minus x equals to 13। Now हम कर लेंगे इसे 12 और 5 कितना 17 x और x minus 2x equals to 13। Now ये 13 इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, ये 2x इधर आएगा तो प्लस 2x हो जाएगा। 13 माइनस कर देंगे कितना हो जाएगा 4, और ये 2x, 2 को इधर डिवाइड लेके आ जाएंगे तो 2 4 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 2, तो 2 सेंटीमीटर क्या आ गई हमारी x की वैल्यू, तो ये हो गई हमारी 2 सेंटीमीटर। ओके, ये सिंपल क्वेश्चन था हमारा। 16 17 करते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर 17 देखो, क्वेश्चन नंबर 17 में क्या कह रहा है कि in a triangle ABC the in circle touches BC CA and AB at point PQR respectively, calculate angle QOR QPR given that angle A is 60 degree. तो इन ट्रायंगल ABC, अगर हम ABC कोई ट्रायंगल ले रहे हैं यहाँ पर कुछ इस टाइप से, ओके, और इसमें एक सर्कल है हमारा, इसके अंदर एक सर्कल है, इन सर्कल जो इसकी साइड्स को टच करता है, और इसकी साइड को कहाँ कहाँ पर टच करता है, ये इसकी साइड को टच करता है। The circle BC CA and AB at point PQR, BC को P पर, BC को P पर, CA को Q पर, CA को Q पर एंड AB को R पर, AB को R पर। Now respectively calculate QOR, calculate QOR, ये वाला एंगल कैलकुलेट करना है आपको QOR, okay, और फिर angle QPR, QPR और ये वाला एंगल कैलकुलेट करना है आपको QPR। और गिवन क्या किया है हमें, गिवन किया है ये वाला एंगल 60 डिग्री। कैसे फाइंड करोगे आप, सिंपल है देखो, फाइंड करना है हमें क्या, angle QOR and angle QPR। Find करने के लिए सिंपल कर सकते हैं हम क्या कि ये 60 है, अगर ये 60 है तो हमारा ये वाला एंगल कितना होगा, तो ये 120 होगा। क्यों? क्योंकि ये 90 है और ये 90 है। तो इस क्वाड्रिलेटरल में, इन क्वाड्रिलेटरल में इसको हम यहाँ कर देंगे क्या यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका सॉल्यूशन करेंगे अगर हम, तो कितना आएगा हमारा इन क्वाड्रिलेटरल किसमें, AROQ में, इन क्वाड्रिलेटरल ARQ में पहले हम लिखेंगे एंगल ए को 60 डिग्री, फिर लिखेंगे हम एंगल ARO इसको कितना 90 डिग्री, फिर लिखेंगे एंगल ROQ भी लिख सकते हो, AQO भी लिख सकते हो। AQO लिखा तो उसे 90 डिग्री और बचेगा एंगल ROQ, बचेगा एंगल ROQ। ये कितना हो जाएगा 360। इंटीरियर एंगल्स का जो सम होता है हमारे क्वाड्रिलेटरल का वो कितना होता है 360 होता है। तो इससे हमने 360 किया, ये 180, 180 और 60, 240, 240 को माइनस कर देंगे यहाँ पर किससे, 360 से। तो 240 माइनस 360 करोगे कितना आएगा 120 आएगा। यहाँ पर ये 360 माइनस 240 करेंगे हम, कितना आएगा 120। ये 120 आ गया तो ये कितना होगा हमारा, ये तो 60 होगा। क्यों? क्योंकि angle at centre is twice the angle at the remaining circumference. तो यहाँ पर दिखाएंगे हम ऑल्सो एंगल ROQ किसके इक्वल होगा हमारा, twice of angle RPQ के। इसका वो लिखेंगे हम reason, angle at centre is twice the angle at remaining circumference. RPQ 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा हमारा 60, RPQ 60 degree हो गया प्रूफ खत्म। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 17। नेक्स्ट करते हैं इसमें अब हम क्वेश्चन नंबर 18 है हमारा। देखो क्वेश्चन नंबर 18 में क्या कह रहा है कि in the following figure PQ and RQ, PQ and RQ क्या है हमारा टेंजेंट और circle. If the QPR हमें दे रखा है, QPR बिल्कुल 60 डिग्री है, तो ऐसे ही जैसे हमने ये वाला क्वेश्चन किया था। QOR ये भी आपको फाइंड करना, QOR कितना हो जाएगा, अगर ये 60 है तो 120 हो जाएगा। OQR कितना हो जाएगा, अगर ये 120 होगा तो ये हमारा 30 30 हो जाएगा। तो फाइंड करेंगे इसमें। देखो अगर हमें यहाँ पर एंगल 60 डिग्री गिवन किया है तो हमें फाइंड क्या करना है, QOR कितना हो जाएगा 120 हो जाएगा, जैसे अभी भी हमने फाइंड किया है ऊपर वाला। ऐसे लिखेंगे इन क्वाड्रिलेटरल PQOR में, इन क्वाड्रिलेटरल PQR में ऑल एंगल्स का सम लिखोगे आप, ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री है, तो इन तीनों एंगल का सम प्लस ये वाला एंगल 360 के इक्वल हो जाएगा, तो ये वाला एंगल हमारा कितना जाएगा 120, जैसे हमारा बिल्कुल ये आया है, ये 120 हो गया। फिर आपको OQR find करना, OQR अगर हम इसको ज्वाइन कर देते हैं तो ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन जाता है, क्योंकि ये रेडियस ऑफ सर्कल है, ये 120 है तो ये x होगा, ये भी x होगा। और अब इनका सम करेंगे अगर हम x plus x, इसमें लिख देंगे इन ट्राइंगल किसमें, OQOR में, तो QR में x plus x और 120, इन तीनों का सम कितना होगा हमारा 180 होगा। ये हो जाएगा 2x, 120 इधर माइनस हो जाएगा 60, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 30। सिंपल। Now हमें फाइंड करना QSR, तो QSR हमारा कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा 120, तो ये 60 हो जाएगा, क्योंकि सेंटर पर बनने वाला एंगल हमारा ट्वाइस होता है। सेंटर पर बनने वाला हमारा एंगल क्या होता है, ट्वाइस होता है एंगल रिमेनिंग सर्कमफ्रेंस में बनने वाले एंगल का। तो अगर ये 120 है तो ये कितना हो जाएगा हमारा एंगल QSR, यहाँ पर लिख देंगे हम angle at centre is twice the angle at the remaining circumference. Okay, ये 60 डिग्री, तो ये एंगल QSR। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 18। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि in the given figure AB is diameter, AB diameter है of a circle with centre O and AT is the tangent, AT is tangent, calculate the numerical value of x। X की न्यूमेरिकल वैल्यू फाइंड करनी है, मींस ये वाला एंगल फाइंड करना है। आपको कह रहा है कि AB diameter है तो ये हमारा क्या होगा, 90 डिग्री होगा, क्योंकि angle between tangent and radii कितना होता है हमारा 90 होता है, तो ये 90 होगा। ये 64 है, देखो tangent at centre at the remaining circumference, तो ये अगर 64 है तो ये कितना होगा हमारा 32, क्योंकि एंगल हाफ हो जाएगा क्योंकि ये सर्कमफ्रेंस में बनने वाला है। ये 90 है, ये 32 है, तो ये वाला कितना होगा एंगल, इसे आप फाइंड कर सकते हो। इन तीनों एंगल का सम 180 लिखेंगे, इन दोनों को प्लस करके 180 से माइनस कर देंगे तो ये वाला एंगल आ जाएगा। कितना आएगा ये वाला एंगल, इन ये 90 है तो इन दोनों का सम भी तो 90 आना चाहिए, 90 90 तभी तो 180 होगा, तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 58। हो गया खत्म क्वेश्चन नंबर 19। नेक्स्ट करते हैं 20। क्वेश्चन नंबर 20 में क्या रखा है ना, क्वाड्रिलेटरल ABCD, D पर ये 90 गिवन किया है हमें, ABCD इस टाइप से अगर हम इसमें बना लेंगे, और D पर 90 डिग्री गिवन किया है, and BC is 38, BC is 38, BC 38 centimetre है हमारी, BC 38 centimetre है, DC 25 है, DC कितना है 25 सेंटीमीटर है, 25 सेंटीमीटर है DC इस टाइप से। ओके, फिर क्या रहा है ये circle is inscribed in a quadrilateral which touches AB at Q, जो AB को कहाँ पर टच करता है, Q पर टच करता है, such that QB is equals to, such that QB is equals to कितना है हमारा 27 सेंटीमीटर है, 27 सेंटीमीटर है। Find the radius of the circle, circle की रेडियस आपको फाइंड करनी है कितनी होगी। तो सिंपल देखो कैसे करेंगे हम, सबसे पहले इसमें एक सेंटर ऐड करेंगे ओ। नाउ अब अगर हम इनको ज्वाइन करते हैं, यहाँ पर इनको ज्वाइन करते हैं तो ये क्या हो गया हमारा, ये 90 होगा, ये 90, ये ऑलरेडी 90, तो ये क्या हो गया हमारा, ये एक क्या हो गया क्वाड्रिलेटरल हो गया। और क्वाड्रिलेटरल भी मतलब कौन सा क्वाड्रिलेटरल हो गया, ये रेक्टेंगल माना जाएगा हमारा, ठीक है। स्क्वायर भी हो सकता है, रेक्टेंगल भी, लेकिन हम इसे अगर रेक्टेंगल ही लेट करते हैं तो अगर हम इसकी रेडियस एक्स लेट कर लें तो ये एक्स है तो ये एक्स होगा, और ये भी एक्स होगा क्योंकि ये भी रेडियस ऑफ सर्कल होगी हमारी, तो ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा। नाउ अब हम सिंपली इसको कैसे करेंगे, क्या वैल्यू फाइंड करनी है हमें, वैल्यू फाइंड करनी है एक्स की। अब देखो ये एक्स है, ये पूरा 25 है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, तो सॉल्यूशन करेंगे हम इसमें रेडियस ऑफ सर्कल निकालने के लिए। तो यहाँ पर अगर हम इसको कोई अदर पॉइंट मान लेते हैं, P तो Q तो हो गया यहाँ पर, P वगैरह कुछ है इसमें, P वगैरह और कुछ नहीं है, तो हम इसको कोई P M या N point मान लेते हैं, M और N। Now अब हम क्या करेंगे इसमें, अगर हम फाइंड कर रहे हैं इसमें CN, तो CN किसके इक्वल होगा हमारा, CN किसके इक्वल होगा, अगर आप CD में से, अगर आप CD में से क्या माइनस कर देते हो, ये DN minus कर देते हो, तो ये कितना हो जाएगा हमारा सिंपल 25 माइनस एक्स, ये हो जाएगा हमारा 25 माइनस एक्स। ओके, ये 25 माइनस एक्स हो गया हमारा CN। ऐसे ही सिमिलरली क्या करेंगे हम, ऐसे ही सिमिलरली क्या है देखो, ये कितना हो गया हमारा, ये जितना होगा CN उतना ही ये होगा हमारा क्या, इसको हम लेट कर लेंगे P, इतना ही ये होगा हमारा CP होगा। क्यों होगा CP, क्योंकि ये क्या है tangent drawn from exterior point है, ये इक्वल होते हैं, ये वाली साइड इसके इक्वल हो गई। ये 27 है, ऐसे ये भी 27 होगा हमारा, BQ equals to होगा हमारा BP के कितना 27 centimetre. Okay, tangent drawn from exterior point. Now ये 27 हो गया, ये कितना हो गया 25 माइनस एक्स हो गया, तो हमारा क्या हो जाएगा, BC कितना हो जाएगा, BC कितना हो जाएगा, BC हो जाएगा हमारा क्या CP plus PB। CP कितना है हमारा 25 माइनस एक्स है, प्लस PB कितना है हमारा, PB हमारा 27। अब हम इसको करेंगे, BC की वैल्यू में 38 गिवन की है, ये 38, ये 25 और 27, ये कितना हो जाएगा 52 हो जाएगा। यस, ये 52 हो जाएगा हमारा, ये 52 हो जाएगा। x को इधर लेके आएंगे, ये 52 माइनस 38 कर देंगे, तो 52 माइनस 38, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, ये हो जाएगी 14 सेंटीमीटर। तो ये हो गया रेडियस ऑफ सर्कल कितना, 14 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 20 हो गया। क्वेश्चन नंबर करते हैं 21 को। 21 में कह रहा है कि in the given figure PT touches the circle with centre O at R diameter SQ is produced to meet tangent TR at P। तो इसमें हमें फिगर बना लेते हैं पहले इसका, मतलब फिगर यहाँ पर गिवन किया है इसने, फिगर यहाँ पर गिवन किया है, इसमें देख लेते हैं क्या क्या हमें यहाँ पर पुट करनी है वैल्यूज। ओके, तो इसका फिगर देख लेते हैं हम। तो यहाँ पर इस फिगर में हमें क्या क्या गिवन किया है इसने, कह रहा है कि एंगल SPR कितना है हमारा x है, QRP Y है हमारा। एंड आपको प्रूफ क्या करना है कि ORS ये एंगल भी हमारा Y है, ये प्रूफ करना है। तो टू प्रूफ करना है हमें क्या, angle ORS is equals to Y। Okay, and also आपको क्या करना है, write an expression connecting X and Y, X और Y को कनेक्ट करने वाला एक एक्सप्रेशन भी लिखना है, relation between X and Y, X और Y में रिलेशन लिखना है। तो देखो सिंपल है एक क्वेश्चन बिल्कुल, कैसे करेंगे इसको अब हम, इसको करने के लिए आपको ये y है तो ये y proof करना है, कैसे कर सकते हैं इसको y proof. इसको y proof करने के लिए सिंपल हम क्या कर सकते हैं, इसमें देखो ये रेडियस है हमारी सर्कल की, तो ये 90 होगा। ओके, वैसे तो देखो अगर हम इसे देखें ना, ये एंगल y है तो ये भी y होगा। क्यों? क्योंकि कॉर्ड और टेंजेंट के बिटवीन जो एंगल बनता है हमारा, कॉर्ड और टेंजेंट के बिटवीन जो एंगल बनता है वो कॉर्ड जो ऑल्टरनेट सेगमेंट में एंगल बनाती है उसके इक्वल होता है। ये हम नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज के में प्रॉपर्टी करेंगे। अब देखो उसके अकॉर्डिंग ये वाला y होगा और ये y है तो ये y होगा, क्योंकि ये दोनों रेडियस ऑफ सर्कल है, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। लेकिन हम इसको अलग वे में कैसे करेंगे, ये y है और ये 90 है, तो ये कितना होगा हमारा, ये 90 माइनस वाई होगा, 90 माइनस वाई होगा। ये 90 माइनस वाई है तो ये भी 90 माइनस वाई होगा, क्योंकि ये भी रेडियाई ऑफ सर्कल है। अब ये 90 माइनस वाई, ये 90 माइनस वाई, तो ये एंगल कितना होगा हमारा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा हमारा, एंगल QOR कितना हो जाएगा हमारा, एंगल QOR और इन दोनों का सम 90 minus y plus 90 minus y, इन दोनों का सम किसके इक्वल होगा 180, क्योंकि ये इंटीरियर एंगल है हमारे ट्रायंगल के। तो QOR कितना हो जाएगा 90 90 180 y y 2 y equals to 180। अब इन वैल्यूज़ को इधर लेके आएंगे, एंगल QOR कितना हो जाएगा हमारा 180 180 और प्लस 2y, यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा 2y, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 2y। ये 2y होगा तो ये y होगा, क्योंकि angle at centre is twice the angle the remaining circumference. तो इसी से हमारा ये y हो जाएगा और ये y है तो ये भी y हो जाएगा हमारा, क्यों, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल है। सिंपल हो गया प्रूफ। Now अब हमें प्रूफ करना है क्या कि x और y को कनेक्ट करने वाला एक रिलेशन बनाओ। देखो ये x है, ये y है और ये कितना है हमारा 90 माइनस वाई है। अब ये एक्सटीरियर एंगल है किस ट्रायंगल के लिए, इस ट्रायंगल के लिए एक्सटीरियर एंगल है हमारा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि angle RQO, angle RQO किसके इक्वल होगा, एंगल QPR के, QPR के प्लस एंगल QRP के प्लस एंगल QRP के। RQO हमारा कितना होगा, RQO हमारा होगा 90 माइनस वाई, ठीक है। सेकंड पार्ट कर रहे हैं हम, इसका रिलेशन बना रहे हैं एक्स और वाई में। QPR X है हमारा और ये कितना है हमारा वाई है। अब ये वाई इधर आएगा तो 90 is equals to x plus y plus y, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 90 is equals to x plus 2y। Okay, ये रिलेशन हो गया हमारा जो कनेक्ट कर रहा है किसको, एक्स और वाई को। ये सिंपल क्वेश्चन नंबर 21 है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें अब हम क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि PT is tangent to a circle at T if angle ABC हमें कितना गिवन किया है, ABC given किया है हमें 70 डिग्री। एंगल ACB कितना गिवन किया है, ACB given किया है हमें 50 डिग्री। फाइंड क्या करना है इसमें, कैलकुलेट करना CBT, ये वाला angle CBT, okay CBT, BAT, AT, ये वाला एंगल BAT find करना है आपको फिर, ओके। फिर APT मतलब APT, ये वाला एंगल फाइंड करना है। करेंगे कैसे इसको, देखो ये तो हमें गिवन है, लेकिन इसमें एक और प्रॉपर्टी गिवन है हमें कि अगर ये यहाँ पर 90 बन रहा है तो कहीं ना कहीं ये क्या है हमारी रेडियस है, और ये रेडियस है, और ये फिर बिल्कुल स्ट्रेट जा रही है हमारी, तो ये क्या हो गया डायमीटर। तो इस CT diameter है, if CT is diameter then angle in semi circle क्या होता है 90। तो इसी से हम इसका फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे, angle in semi circle is 90। Okay, तो हम यहाँ पर लिखेंगे एंगल क्या CBT equals to कितना 90 डिग्री, ये लिखेंगे यहाँ पर angle in semi circle. Now BAT लिखेंगे हम, BAT ये वाला एंगल कैसे फाइंड करेंगे, BAT बताओ कैसे करेंगे इसको फाइंड। इसको फाइंड करने के लिए हमारे पास क्या है, क्या angle in a same segment बन रहा है, angle in a same segment नहीं बन रहा हमारा। अदर और कुछ लगाएंगे इसमें जिससे कि हमें एंगल ये मिले। इसको निकालने के लिए और क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर, अब देखो हम क्या कर सकते हैं, ये 50 है, ये 50 है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये 120 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल, ये अपोजिट एंगल से किसके, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है और इसके अपोजिट एंगल का सम कितना होता है, इसके अपोजिट एंगल का सम होता है 180, तो ये 130 होगा क्योंकि 50 और 130 जो 180 तभी तो होगा, ठीक है। इसको हम निकाल सकते हैं, हम दिखा सकते हैं कि angle ACB plus angle ATB, इन दोनों का सम कितना होगा 180। Opposite angles of cyclic quadrilateral, ACB कितना है हमारा 50 है, ACB 50 है, ATC कितना होगा हमारा, ATB कितना होगा, ATB find कर लेंगे, ATB कितना हो जाएगा हमारा, 50 माइनस कर देंगे तो 130, ATB कितना होगा हमारा 130। अब ये 130 हो गया हमारा, ओके, ये 130 हो गया। अब देखो ये पूरा 90 कर दिया हमने प्रूफ, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ये 20 हो जाएगा, ये 20, ये 130, तो ये कितना आएगा हमारा, ये 130, 120, 150, तो ये कितना जाएगा 30, सिंपल ये 30 हो गया। अब फाइंड करना है हमें ये वाला एंगल, इस एंगल को कैसे फाइंड करें हम। इस एंगल को फाइंड करने के लिए क्या कर सकते हैं इसमें, अब हम इस एंगल को फाइंड करने के लिए क्या कर सकते हैं हम, इसमें अगर हम देखें कि ये वाला एंगल कितना होगा, ठीक है, ये वाला एंगल तो वैसे हम फाइंड कर सकते हैं कितना है यहाँ पर, ये 90, ये तो 90 है, इधर वाला तो ये 90 है, ठीक है, इधर वाला 90 है, और देखो ये 70 है तो ये भी 70 होगा हमारा, ये वाला 70 होगा, okay. Angle in a same segment, ये 70, ये 70, तो ये भी 70, ये एंगल इन सेम सेगमेंट, ये 90 है, और ध्यान से देखो आप, ये 90 है और ये 70 है, तो 90 में से ये 70 माइनस कर देंगे तो ये वाला एंगल बचेगा 20। अब देखो आप ये वाला एंगल फाइंड करने के लिए क्या कर सकते हैं, या तो आप 130 और इन दोनों एंगल का सम 180 कर दोगे क्योंकि लीनियर पेयर बन रहा है ये स्ट्रेट लाइन पर एंगल, तो ये 30 है तो ये कितना हो जाएगा 150, 150 और 20, 170, तो 10 डिग्री आ जाएगा। या फिर इसमें एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगा सकते हो, कैसे कि angle TAB, angle TAB exterior angle है किसके लिए, इस वाले ट्रायंगल के लिए, PAT के लिए, तो ये sum of two interior opposite angle का सम होगा, मीन्स इस वाले एंगल का सम और इस वाले एंगल का सम, तो इस वाले एंगल का सम है हमारा APT, okay APT, और ये वाला ATP, plus angle ATP, इन दोनों का सम होगा। TAP हमारा कितना हो गया, 30 डिग्री हो गया। APT हमें फाइंड करना है, APT plus angle ATP कितना अब करना है आपको, ATP कितना हमारा 20 डिग्री। अभी 20 डिग्री इधर माइनस कर देंगे यहाँ पर, तो 30 माइनस 20 ये कितना हो जाएगा एंगल APT, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 10 डिग्री, कितना एंगल APT, तो ये हो गया हमारा 10 डिग्री। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है। सिंपल था ये क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन हमारा सिंपल था, इसको बस ध्यान से समझने की जरूरत है थोड़ा आपको। और वैसे क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, अगर नहीं समझ आया तो दोबारा से आप इसको देख लें, आपको समझ में हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट करते हैं इसमें 23, क्वेश्चन नंबर 23 हमारे पास कह रहा है कि in the given figure O is the centre of a circle circumcircle ABC tangent at A and C intersect at P, given angle AOB। इसमें गिवन क्या है एंगल AOB कितना 140 degree and angle APC, AOB given क्या है 140 degree and angle APC given क्या है APC 80 degree, APC 80 degree, okay. फिर यहाँ पर आपको फाइंड करना है angle BAC, BAC find करना है, तो एंगल BAC find करना है आपको, कैसे होगा हमारा BAC find, okay. तो BAC find करने के लिए क्या करेंगे हम सिंपल इसमें BAC find करने के लिए, तो देखो आप ये 40 है, ये 140 है, तो ये दोनों एंगल, ये दोनों साइड इक्वल होंगे, तो ये दोनों एंगल इक्वल होंगे हमारे। ये 140 है तो कितना होगा हमारा 20 और 20, क्यों इनका सम तभी तो हमारा कितना होगा 180 होगा। 20 20 क्यों होगा, क्योंकि दोनों एंगल हमारे इक्वल होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको फाइंड कर सकते हो कि इसको x, इसको x और इसको 140, x plus x plus 140 equals to 180, 140 minus कर देंगे 180 में से, ठीक है। इस टाइप से बताना चाह रहा हूँ मैं आपको, x plus x 140 equals to 180, आप तो कर सकते हो ऐसा। आप इसे 140 माइनस कर दोगे आप इसमें तो ये कितना हो जाएगा हमारा 40 डिग्री हो जाएगा ये, और x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 20 डिग्री, ये 20 है 20। नाउ अब देखो आप ये 80 डिग्री गिवन किया है, ओके, ये 80 डिग्री गिवन किया है, तो अब हम क्या कर सकते हैं इसमें क्या कर सकते हैं, इस वाले एंगल को तो फाइंड कर सकते हैं। हमें फाइंड क्या करना है इसमें एंगल फाइंड क्या करना है हमें इसमें एंगल फाइंड करना है एंगल BAC, तो BAC ये वाला एंगल फाइंड करना है हमें BAC। तो BAC कैसे फाइंड करेंगे ये बताना है, BAC कैसे फाइंड करेंगे। तो BAC find करने के लिए हम क्या कर सकते हैं इसमें, देखो सबसे पहले ये 90 होगा हमारा, ये 90 होगा, ओके, ये 80 है, तो ये दोनों एंगल भी तो इक्वल होंगे हमारे, ये दोनों एंगल भी तो इक्वल होंगे। क्यों होंगे दोनों एंगल इक्वल हमारे, क्योंकि ये भी तो हमारी क्या है टेंजेंट है, tangent drawn from exterior point equal होते हैं हमारे, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे हमारे पास, साइड इक्वल हो जाएंगी, तो ये वाई और वाई, तो इसको भी अगर हम ऐसे ही करते हैं x plus y plus y कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा। वाई और वाई 2y हो जाएगा, 80 इधर आकर माइनस हो जाएगा, 100 हो जाएगा, वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 50 डिग्री हो जाएगी। ये 50 डिग्री, ये 50 डिग्री। Now अब अगर हम इस 90 में से ये 50 माइनस कर देंगे तो ये वाला एंगल कितना बचेगा हमारा, 40 बचेगा। तो ये 40 और 20 कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा सिंपल। तो हम लिख देंगे एंगल हमारा BAC कितना हो गया हमारा, 60 डिग्री हो गया। बस आपको लिखना है इसको सही से। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें अब हम 24, क्वेश्चन नंबर 24 में कह रहा है कि in the given figure PQ is a tangent to a circle at A, AB and AD are bisectors of angle CAQ and PAC। ये बाइसेक्टर्स गिवन किए हैं हमें एंगल्स के। ओके, तो इनके बना लेंगे हम इसके फिगर को। तो ध्यान से पढ़ेंगे, इसमें कह रहा है कि AB and AD are the bisector of angle CAQ। CAQ का बाइसेक्टर है AB, CAQ का बाइसेक्टर है ये AB, मतलब ये X है तो ये X होगा। And AD is the bisector of angle PAC, PAC का बाइसेक्टर है AD, means ये Y है तो हमारा ये Y होगा। फाइंड क्या करना है आपको, बताना है कि शो करना है। अच्छा, if angle BAQ is 30 degree, if angle BAQ is 30 degree, BAQ अगर हमारा कितना है 30 डिग्री। अच्छा, BAQ भी दे दिया हमें 30 डिग्री, BAQ 30 degree है। Prove that BD is a diameter। तो प्रूव करना है हमें क्या कि BD क्या होगा, एक डायमीटर होगा, ये प्रूव करना है आपको। कैसे प्रूव कर सकते हैं वैसे हम इसको, सिंपल अगर हम इसको प्रूव करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। देखो हम तो इसको बिना 30 के भी प्रूव कर सकते हैं वैसे तो हम कैसे, अगर ये PAQ एक स्ट्रेट लाइन है तो ये जो एंगल बनेगा हमारा 180 का बनेगा, और ये 180 का बनेगा अगर, तो वाई वाई एक्स और एक्स इनका सम कितना होगा हमारा, इन दोनों का, इन चारों का एंगल का सम कितना हो जाएगा हमारा, इन सभी का सम कितना हो जाएगा हमारा, y plus y x plus x, इनका सम हो जाएगा हमारा 180। ये हो जाएगा हमारा 2y plus 2x equals to 180, 2 common ले लेंगे तो ये हो जाएगा y plus x equals to 180। Okay, तो x plus Y या y plus x की वैल्यू अगर हमारी कितनी आ रही है, 90 आ रही है, तो ये x plus Y क्या है, यही तो एंगल है, angle BAD, angle BAD ये तो हमारा कितना है 90 डिग्री है। और अगर ये 90 हो गया हमारा, और अगर ये 90 हो गया तो एंगल इन सेमी सर्कल ही हमेशा हमारा 90 होगा, तो यही इंप्लाई करेगा हमारा क्या कि BD is a diameter. तो BD क्या हो गया हमारा, डायमीटर हो गया, बस हो गया प्रूफ ये हमारा। ओके, तो इस 30 की तो हमें कोई नीड भी नहीं है यहाँ पर ज़्यादा। तो ये इसमें हमारा क्वेश्चन हो गया है कि BD is the diameter of the circle, तो प्रूफ करना था हमें BD is the diameter of circle, तो हो गया ये प्रूफ हमारा BD is the diameter of circle. Okay guys, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 24। तो इस टाइप से हमारे कंप्लीट हो जाती है एक्सरसाइज। फिर हम आपके लिए नेक्स्ट लेके आएंगे, ठीक है, इसी एक्स चैप्टर्स को आगे करेंगे हम यहाँ पर अभी।
तो फिर हम इस तरीके से आपका जो सिलेबस है कंप्लीट करेंगे हम यहाँ पर, और आपको सेमेस्टर वाइज के लिए कंप्लीट सिलेबस प्रोवाइड कराएंगे। आप इसी तरीके से अपनी प्रिपरेशन को रखें, ठीक है, अपनी प्रिपरेशन करते रहें। तो ध्यान ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें तो ही आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। क्वेश्चंस तभी समझ में आते हैं जब हम खुद प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। जब टीचर कराता है तब वो बहुत सिंपल लगते हैं, लेकिन जब हम खुद करते हैं तब वो हमें चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। लेकिन वो चीज़ें कब समझ में आएंगी हमें, जब हम इनको खुद से ट्राई करेंगे, ठीक है। पहले आप एक बार देखो, फिर उसको अपने आप से ट्राई करो, नहीं आ रहा तो फिर दोबारा से देखो, फिर दोबारा से अपने आप ट्राई करो, ओके। इस टाइप से करोगे तो आपको ईजिली ये समझ में आने लगेंगे और आप इनके जो आपकी कमांड है वो स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। ओके गाइस, तो सिंपल क्वेश्चन होते हैं ये। Thank you. इसी तरीके से आप हमें सपोर्ट करते रहें। Thank you. और अदर वीडियोस की लिंक आपको क्या मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके।